पैसे ही का तमाम ये तंबो दीवार है, कैसा ही रंगो रूप है पैसा ही माल है।
नमस्कार, मैं हूँ शुभम शंकधर, आप देख रहे हैं Money9। स्वागत है आपका मनी सेंट्रल में। मेरे साथ स्टूडियो में खबरों के विश्लेषण के लिए Money9 के एडिटर अंशुमान तिवारी जी आ गए हैं। सर, बहुत स्वागत है आपका। और अंशुमान जी से चर्चा शुरू करें उससे पहले आपको बता दें कि हफ्ते के इस पहले मनी सेंट्रल में कौन सी खबरें चुनी गई हैं डिस्कशन के लिए। तो शुरुआत करेंगे रबी की बुआई की खबर के साथ। अब कैसे सुधरेगी रबी की बुआई? अभी भी पिछड़ी हुई है, लगभग किनारे पे हम आ गए हैं। क्या अब कोई सुधार की गुंजाइश है? इसको समझेंगे। इनकम टैक्स रिटर्न फॉर्म में हुआ बदलाव, क्या बदलाव हुआ, क्यों हुआ, क्या इसका असर होगा, ये जानेंगे। स्वास्थ्य बीमा धारकों को बड़ी राहत, एक राहत आई है। अगर आप हेल्थ इंश्योरेंस ले रखा है आपने और आपके ऊपर कुछ शर्तें थोपी जाती थी तो कुछ शर्त में अब ढील मिली है, एक ऐसा फैसला आया है। नियम नहीं बना है लेकिन हाँ, एक फैसला आया है, इसको समझेंगे। क्या आरसेप में शामिल होगा बांग्लादेश? ये भारत के लिए बड़ा सेटबैक होगा अगर बांग्लादेश आरसेप में शामिल होता है। इसके संकेत दिए गए हैं, क्या इस खबर का मतलब है ये जानेंगे। दिन की सबसे बड़ी खबर होगी रुपए को ग्लोबल बनाने की मुहिम को तगड़ा झटका। कुछ नए आंकड़े, कुछ नई जानकारी सामने आई है, क्या वो जानकारी है ये जानेंगे। और दिन की दूसरी बड़ी खबर होगी Money9 का सर्वे। आज से मनी सेंट्रल में हर दिन हम एक मुद्दे पर चर्चा करेंगे, सर्वे से निकला एक आंकड़ा लेकर आएँगे आपके पास, उस आंकड़े को बताएँगे और फिर उसके मायने समझेंगे, इसके पीछे क्या है, इसके भीतर क्या है, आपको आंकड़ों को समझने में मदद करेंगे। तो आज बात करेंगे आय की। Money9 के सर्वे ने आय के बारे में क्या बताया, लोगों की आय कितनी बढ़ी, कहां बढ़ी, क्यों बढ़ी, और अगर आय बढ़ी तो इसके मायने क्या हैं, ये सब कुछ समझेंगे आज आय के पक्ष से Money9 के सर्वे से। लेकिन शुरुआत, अ, रबी फसलों की बुआई की खबर के साथ। सरसों को छोड़ अन्य प्रमुख रबी फसलों की खेती इस साल पिछड़ी हुई है, जिस वजह से रबी का कुल रकबा पिछले साल के मुकाबले कम है। 22 दिसंबर तक देश भर में लगभग 607 लाख हेक्टेयर की रबी खेती दर्ज की गई। पिछले साल इस दौरान 624 लाख हेक्टेयर की फसल दर्ज, अ, की जा चुकी थी। इस साल चने और गेहूं की खेती पिछले साल के मुकाबले कम है। चने का रकबा 9 लाख हेक्टेयर से ज़्यादा पिछड़ा हुआ है, गेहूं का रकबा 6 लाख हेक्टेयर से ज़्यादा पिछड़ा हुआ है। सर, बुआई में रिकवरी की अब उम्मीद कोई दिखती है आपको?
लगभग 3 से 4% की कमी तो अभी दिखाई दे रही है और अब रबी की बुआई बिल्कुल किनारे है। इसके बाद अब आमतौर पर और एक महीने का समय बचता है। जैसा हमें संभावना लग रही थी खरीफ की कटाई के समय भी कि इस बार रबी पर मौसम का भी असर होगा और खरीफ की फसल में देरी का असर था, और वैसा ही हुआ। मनी सेंट्रल में हम लगातार लोग आपको बराबर रबी की फसल के और खरीफ की फसल की जानकारी दे रहे हैं, क्योंकि इस साल भारतीय महँगाई के लिए सबसे महत्वपूर्ण, सबसे संवेदनशील समय रहने वाला है। पिछले साल हमने गेहूँ की कीमतों में तेजी देखी, पूरे साल गेहूँ के भं-, सरकारी भंडार में भी कमी देखी, लेकिन अब ऐसा लगता है कि यहाँ से किसी बड़ी रिकवरी की उम्मीद नहीं है, क्योंकि रब की बुआई की रफ्तार अब आगे तेज होने की संभावना नहीं है। दूसरी चीज़ यह है कि तमाम आ, संभावनाओं के मुताबिक जिस तरीके की सर्दी इस बार होनी चाहिए थी वैसी सर्दी नहीं है। दिन के के समय प्रमुख रबी के और गेहूँ उत्पादक राज्यों में तापमान ऊँचा है, जो कि रबी की फसल के माकूल या माफिक नहीं है। पिछले साल भी हमने इसे देखा था कि गर्मियाँ जल्दी सेट इन हो गई थी। अगर आप अभी से देखें तो ऐसा लगता है कि इस बार भी गर्मियों की आमद जल्दी हो जाएगी फरवरी तक। इसलिए ये इसका कितना असर गेहूँ के उत्पादन पर पड़ेगा, भारत में अनाज का उत्पादन इस साल कितना होगा, ये हमें बाद में पता चलेगा। लेकिन अनाज भंडार और अनाज की कीमतों को लेकर अब कम से कम सरकार और तमाम विशेषज्ञों को लग रहा है कि अनाज की महंगाई इतनी जल्दी जाने वाली नहीं है।
इस बीच एक राहत की खबर सरसों के मोर्चे पर है। इस साल सरसों का उत्पादन नया रिकॉर्ड बना सकता है। सरसों का रकबा बढ़ने की वजह से इस साल सरकार ने उत्पादन के लिए जो रकबा निर्धारित किया हुआ है उसे हासिल होने का अनुमान है। सरकार ने इस साल देश में एक सौ इकतीस दशमलव चार लाख टन सरसों पैदा करने का लक्ष्य रखा है, जबकि पिछले साल देश में एक सौ छब्बीस दशमलव चार तीन लाख टन सरसों का उत्पादन हुआ था, जो अब तक का रिकॉर्ड है। इस साल देश में सरसों की खेती पिछले साल के मुकाबले बढ़ी हुई है। 22 दिसंबर तक देश भर में पिचानवे दशमलव दो तीन लाख हेक्टेयर की सरसों की खेती दर्ज की गई है, जो पिछले साल तिरानवे दशमलव चार छह लाख हेक्टेयर थी। अगली बड़ी खबर आयकर विभाग से। आयकर विभाग ने असेसमेंट ईयर 2024-25 के लिए आयकर रिटर्न के फॉर्म में बदलाव किया है। ये बदलाव ITR फॉर्म 1 और ITR फॉर्म 4 में किया गया है। अब टैक्स पेयर को अपने सभी बैंक खातों की जानकारी और साल भर में नकदी के लेन देन की जानकारी देनी होगी। विभाग ने नया ITR फॉर्म भी जारी कर दिया है। सर, इन बदलावों का असर क्यों, क्या होगा?
महत्वपूर्ण बदलाव है ITR फॉर्म में जो आपके लिए जानना बेहद ज़रूरी है। पहली चीज़ तो ये कि ITR फॉर्म में जो कैटेगरीज हैं उनमें कोई बदलाव नहीं किया गया। जिस तरीके के ITR फॉर्म्स अलग अलग वर्गों के लिए, इंडिविजुअल्स के लिए या आ, आ, हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली के लिए या स्वरोजगारियों के लिए, वो स्ट्रक्चर वैसा ही रखा गया, उस ढांचे में कोई बदलाव नहीं किया गया है। दूसरा है कि जो बड़े मद हैं प्रॉपर्टी और आ, बाकी उनको लेकर भी फॉर्म में बड़ा बदलाव नहीं, पर एक बड़ा बदलाव जो किया गया और इसके पीछे वजह काफ़ी जानना महत्वपूर्ण है कि अब आ, हर तरीके के खातों की जानकारी इसमें देनी होगी। आमतौर पर इनकम टैक्स रिटर्न में लोग एक या दो खातों की जानकारी दे देते थे जिन खातों से वो अपना सामान्य संचालन करते हैं। हर तरीके के खातों में इसके लिए एक नया ITR 4 फॉर्म लगाया गया है। तो यानी इसमें जितने भी तरीके के बैंक अकाउंट्स हैं जो अलग-अलग समय पर किसी के पास रहे हैं, पिछले साल सालों में भी रहे हैं, उनकी भी जानकारी इसमें देनी होगी होगी। केवल डॉर्मेंट अकाउंट नहीं बताए जाएंगे या जो असंचालित खाते नहीं हैं। ऐसा लगातार पता चल रहा है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को कि लोगों के पास मल्टीपल बैंक अकाउंट्स हैं और इनमें शायद और भी मतलब सेविंग बैंक्स के अलावा एफडी और बाकी अकाउंट्स हैं, उनकी भी पूरी जानकारी देनी होगी। ये पहली बार हो रहा है, तो इसलिए अब अगली बार आप ITR रिटर्न भरने जाएं तो ये ध्यान रखें कि आपके सारे बैंक अकाउंट्स की जानकारी इनकम टैक्स डिपार्टमेंट मांगेगा। और दूसरी एक और बात महत्वपूर्ण है ITR फॉर्म में जो में जी की नकदी का डिस्क्लोजर मांगा गया, ये पहली बार ऐसा हो रहा है। आमतौर पर इनकम टैक्स डिपार्टमेंट कैश का डिस्क्लोजर नहीं माँगता था।
नहीं मानता।
इनकम टैक्स डिपार्टमेंट आपसे ट्रांजैक्शंस की जानकारी माँगता था, आपको मिलने वाली इनकम की जानकारी माँगता था। नकदी का डिस्क्लोजर मान, मांगा जाना एक नई नई शुरुआत है इनकम टैक्स में, और शायद ऐसा इसलिए है क्योंकि हम अपने अलग अलग कार्यक्रमों में आपको बताते रहे कि भारत में करेंसी इन सर्कुलेशन काफ़ी तेज़ी से बढ़ा है, लोगों के पास घरों में नकदी बड़ी मात्रा में उपलब्ध है। अब इनकम टैक्स डिपार्टमेंट इस आ, इस कैश के डिस्क्लोजर को किस तरह हैंडल करेगा और इसकी सूचनाएँ कैसे हासिल करेगा, ये जानने की बात है। लेकिन अब नकदी भी बतानी पड़ेगी, यानी कि आपके पास कितनी नकदी उपलब्ध है किसी आ, साल के दौरान। जब इसका विस्तृत ब्यौरा आएगा तब हमें पता चलेगा कि कैसे पूछा जाएगा, साल भर में कितनी नकदी थी, एक महीने में कितनी नकदी थी, या रिटर्न भरते समय कितना कैश था मौजूद, ये हमें उसके बाद पता चलेगा। और इसके साथ इस फॉर्म में ये भी है कि जो नई टैक्स रिजीम है वो अब डिफ़ॉल्ट ऑप्शन के तौर पर आ गई है, यानी अगर आप इनकम टैक्स रिटर्न भर रहे हैं और उसमें आप नहीं चुन रहे हैं तो ये रिटर्न आपका नई टैक्स रिजीम के हिसाब से ही माना जाएगा।
नए साल में हेल्थ बीमा पॉलिसी धारकों को बड़ी राहत मिल सकती है। इसके तहत बीमा का लाभ पाने के लिए मरीज को अस्पताल में 24 घंटे भर्ती रहने की शर्त से छुटकारा मिल सकता है। सरकार इस नियम को बदलने पर विचार कर रही है। इसके लिए सरकार ने इंश्योरेंस रेगुलेटर इरडा से बातचीत शुरू की है। आजकल ऐसी कई सर्जरी हैं जो कुछ घंटों में हो जाती हैं। ब्लेम क्लेम बीमा क्लेम के लिए 24 घंटे अस्पताल में भर्ती रहने की शर्त की वजह से बीमा का लाभ नहीं मिल पाता है। सर, कंपनियाँ ये फैसला मानेंगी?
ये मामला शुरू हुआ था केरल में एर्नाकुलम के एक के कंज्यूमर कोर्ट से, जहाँ पर एक मुकदमा आया, जिस मुकदमे में उस आ, में हेल्थ इंश्योरेंस के क्लेमेंट ने दावा करने वाले ने कहा कि उसे उसका काम, उसका इलाज एक दिन से कम में पूरा हो गया, लेकिन उसको बीमा की रकम का भुगतान नहीं हुआ क्योंकि 24 घंटे तक उसे अस्पताल में भर्ती रहने की, यानी एक रात गुजारने की शर्त थी। और इस पर जो एर्नाकुलम का कंज्यूमर रिड्रेसल फोरम है उसने ये आदेश दिया कि ये शर्त नहीं लगाई जानी चाहिए, अगर उसकी प्रक्रिया पूरी हो गई है तो उसे उसका क्लेम मिलना चाहिए। अब इसके बाद ये मामला नियामक तक पहुंचा और नियामक और सरकार के बीच अब इस पर बातचीत शुरू हुई। ये लंबे समय से भारत में बीमा धारकों की मांग है कि अगर वो छोटी प्रक्रियाओं के लिए जा रहे हैं, लेज़र तकनीक है, है या की होल सर्जरीज हैं या सामान्य सर्जरी हैं, इनके लिए अगर लोग जा रहे हैं, इवन आई सर्जरीज भी हैं, ये सारे काम एक दिन में पूरे हो जाते हैं और लोग डिस्चार्ज हो जाते हैं, तो उनके क्लेम्स प्रोसेस नहीं किए जाते क्योंकि कंपनी की शर्त होती है कि आपको एक पूरा दिन अस्पताल में बिताना होगा। लेकिन इसके लिए पूरे इंश्योरेंस के ढांचे में और हेल्थ इंश्योरेंस के के नियमों में बदलाव करना होगा। कंपनियाँ इस पर अभी सहमत होंगी कि नहीं पता नहीं, कंपनियों की प्रतिक्रिया नहीं आई है क्योंकि कंपनियों के बिलिंग में एक बड़ा हिस्सा ऐसा होता है जिसमें कि हॉस्पिटल के बाकी खर्चे भी शामिल होते हैं, उन पर उनको रिम्बर्समेंट मिलता है। और मान लीजिए अगर आप पूरे चौबीस घंटे किसी घर में, किसी हॉस्पिटल के किसी कमरे में नहीं रहे तो बेड का खर्चा और बाकी खर्चों के रिम्बर्समेंट की व्यवस्था कैसे होगी। लेकिन ये महत्वपूर्ण मांग है और महत्वपूर्ण ज़रूरत भी है कि ऐसी शर्त नहीं लगाई जानी चाहिए। आईआरडीए के फैसले का, इस आईआरडीए की सिफारिश का इस मामले में इंतजार रहेगा। एक और फैसला जो आईआरडीए ने हाल में किया था, जिसके बारे में हमने आपको पिछले कार्यक्रम में बताया भी था कि बुजुर्गों के लिए अब हेल्थ इंश्योरेंस के नए प्लान लाए जाएंगे ताकि एक अधिक आय वाले लोगों को भी हेल्थ इंश्योरेंस की सुविधा मिल सके जो आमतौर पर नहीं मिलती है।
भारतीय शहरों से दुबई जाने वाली उड़ानों में भारतीय एयरलाइन कंपनियों की हिस्सेदारी बढ़ाने के लिए सरकार कदम कदम उठाने जा रही है। इस रूट पर जो भी नई सीटों की मंजूरी होगी उसमें खाड़ी देशों के मुकाबले भारतीय एयरलाइंस को चार गुना ज़्यादा सीटों की मांग की जा सकती है। मौजूदा समय में खाड़ी देशों की एयरलाइंस के पास ज़्यादा सीटें हैं। सर, ऐसी मांग क्यों उठ रही है?
अभी जो भारत और अमीरात के बीच में बायलैटरल एयर ट्रैफिक एग्रीमेंट है, जिस एग्रीमेंट के तहत दुनिया के दो देश अपने आसपास आपस में आने जाने वाले यात्रियों के लिए सीट की शेयरिंग करते हैं, जिसमें में करीब करीब छाछठ हज़ार सीट्स हर वीक दुबई और भारत के पंद्रह शहरों के बीच में ऑपरेट करने की छूट है। यानी जो अमीरात की एयरलाइंस हैं वो करीब छाछठ हज़ार सीट्स ऑफर कर सकती हैं भारत के इन बाज़ारों में, जिसमें दिल्ली, मुंबई के अलावा जो बाकी शहर भी, लखनऊ, अमृतसर, चेन्नई, बैंगलोर जैसे शहर हैं जहाँ से दुबई को जाने वाली उड़ानें हैं। भारतीय एयरलाइंसेस को यह इस बात की आ, की कड़ी चुनौती मिल रही है कि चूंकि दुबई एक बड़ा हब है और भारत के बगल में एक बड़ा हब है, तो भारत से यूरोप जाने वाले, अफ्रीका जाने वाले और लैटिन अमेरिका जाने वाले यात्री इन एयरलाइंस के जरिए दुबई के को हब का इस्तेमाल करते हैं और उससे ट्रैवल करते हैं, और इससे भारत के एविएशन बाजार बाजार में में लंबी दूरी के यात्रियों की सुविधा नहीं उपलब्ध हो पा रही। सरकार ऐसा विचार कर रही कि इस पूरी प्रक्रिया में अब आने वाले समय में ऐसा माना जा रहा है जो छाछठ हज़ार सीट्स हैं, इसके बाद अगर दुबई बेस्ड एयरलाइंस जिसमें कि सऊदी अरब एयरलाइंस है या या और बाकी वहाँ की कतर एयरलाइंस है, ऐसी और भी जो एयरलाइंस हैं, हैं मिडिल ईस्ट के आसपास की, वो अगर अतिरिक्त सीट्स मांगेंगी तो उन्हें भारतीय एयरलाइंसेस को उस पर चार सीट्स ज़्यादा देनी होंगी। ये कोशिश ये हो रही है कि अंतर्राष्ट्रीय ट्रैफिक जो भारत से जा रहा है वो भारत को ही बेस बनाकर सीधे जाए, ना कि किसी दूसरे ट्रांजिट रूट के जरिए।
चीन की तरफ बांग्लादेश के बढ़ते झुकाव को देखते हुए बांग्लादेश के साथ भारत व्यापार संधियों में बदलाव कर सकता है। बांग्लादेश ने हाल के दिनों में चीन के नेतृत्व वाले ट्रेड ब्लॉक आरसेप में शामिल होने के संकेत दिए हैं। इस ट्रेड ब्लॉक से भारत पहले ही दूरी बना चुका है और अगर बांग्लादेश आरसेप में शामिल होता है तो आशंका बढ़ जाएगी कि चीन में तैयार होने वाला माल बांग्लादेश के रास्ते भारत पहुँच सकता है। इसी को ध्यान में रखते हुए बांग्लादेश के साथ व्यापार संधियों में भारत बदलाव कर सकता है। क्या पूरा मामला है सर ये?
भारत के लिए झटके जैसी स्थिति है, क्योंकि बांग्लादेश के साथ भारत एक मुक्त व्यापार समझौते पर काम कर रहा था, एफटीए पर काम कर रहा था, जो बड़ा समझौता और भारत और बांग्लादेश के बीच मुक्त व्यापार हो सकता था, क्योंकि दोनों देश स्थलीय सीमा से मिले हुए हुए भी हैं और दोनों के साथ स्थलीय ज़मीनी रास्तों से भी व्यापार होता है। लेकिन आरसेप का के, के विस्तार के लिए चीन ने बांग्लादेश को अपने साथ जोड़ने की तैयारी की है। चीन का वैसे भी बांग्लादेश में बड़ा निवेश है और चीन का काफ़ी हद तक बांग्लादेश अपनी ज़रूरतों के लिए चीन पर निर्भर है। भारत आरसेप से बिल्कुल दूरी बना चुका है और चीन ने पूरे एशिया में आरसेप को फैलाकर कई तमाम देशों को उसमें शामिल किया है। बांग्लादेश को आरसेप के जरिए एक बड़ा बाजार ईस्ट एशिया का मिलने की संभावना है। बांग्लादेश की अर्थव्यवस्था चुनौतियों में भी हालाँकि बड़ी निर्यात निर्यात निर्यातोन्मुख एक्सपोर्ट ओरिएंटेड अर्थव्यवस्था है, खासतौर से गारमेंट और टेक्सटाइल के क्षेत्र में, और इसलिए उसे आरसेप में में भागीदारी के लाभ दिखाई दे रहे हैं। भारत के कॉमर्स मिनिस्ट्री में इस बात की चर्चा है कि अगर बांग्लादेश आरसेप में शामिल होता है तो फिर भारत और बांग्लादेश के बीच मुक्त व्यापार संधि होने की गुंजाइश या संभावना नहीं है। इसकी वजह यह है कि भारत आसियान के समझौते के साथ भी जो समीक्षा कर रहा है उसमें भी बात है कि भारत का मानना यह है कि बहुत सारे देश जो जो चीन के आसपास के देश हैं उनके साथ समझौते करने से चीन का सामान उन, उन बाजारों के रास्ते भारतीय बाजार में आता है और यह खतरा बांग्लादेश के साथ भी होगा कि जो सामान बांग्लादेश में, चीन का सामान बांग्लादेश के जरिए भारत में आएगा। वैसे भी चीन के उत्पादन इकाइयाँ और चीन की सप्लाईज बांग्लादेश में उपलब्ध हैं। इधर बांग्लादेश की कोशिश यह है कि वो आरसेप में शामिल होकर अपने आप को डेवलपिंग मार्केट के के दर्जे में पहुंचा दे, क्योंकि अभी डेवलपिंग मार्केट का या विकासशील देश के बाजार का दर्जा बांग्लादेश को नहीं मिला हुआ है। और बांग्लादेश का चीन के पाले में जाना व्यापार की दृष्टि से भारतीय भारत के लिए आसपास के आसपास के बाजारों में अपनी पहुंच बनाने की दृष्टि से चुनौतीपूर्ण होगा।
आगे बढ़ते हैं दिन की सबसे बड़ी खबर की तरफ। सरकार ने संसदीय समिति को बताया है कि ज़्यादा ट्रांजैक्शन लागत और तेल सप्लायर की तरफ से पैसा फंसने की आशंका से वित्त वर्ष 2022-23 के दौरान तेल आयात के लिए रुपए में किसी तरीके का पेमेंट नहीं हो सका है। रुपए में विदेश व्यापार को बढ़ावा देने के लिए रिजर्व बैंक ने पिछले साल जुलाई में आयातकों और निर्यातकों को रुपए में लेन देन करने की अनुमति दी थी। आपको बता दें कि भारत अपनी ज़रूरत का पिचासी फीसद तेल इंपोर्ट करता है। सरकार की ने संसदीय समिति को यह भी बताया कि रूस यूक्रेन युद्ध के दौरान अगर भारत रूस से तेल की खरीद नहीं करता तो ग्लोबल मार्केट में कच्चे तेल का भाव आसमान पर होता। आपको याद होगा वो Economicom, आपको याद होंगे वो मनी सेंट्रल, जब ये कोशिशें शुरू हुई थी रुपए को ग्लोबल बनाने की, तब हमने ये कहा था ये इतना आसान नहीं है, क्या चुनौतियां हैं, क्या रोड़े इस राह में हैं, ये सब कुछ हमने आपको विस्तार से बताया था। उस समय कई दावे किए गए, सरकार ने बताया सौ से ज़्यादा देश ऐसे हैं जिनसे संधियां हो रही हैं और एग्रीमेंट हो रहे हैं, लेकिन ये सिक्का चला नहीं। वो Economicom आपको याद होगा क्यों नहीं चला सिक्का, इस तरीके का उसका थम था। उसका लिंक मैं इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लगा रहा हूँ, आप पीछे तो देखिए। लेकिन अब यहाँ पर बात करते हैं सर, क्यों नहीं हो सका रुपए का ग्लोबलाइजेशन?
शुभम, जैसा शुरुआत से हम लोग इस पर इस पर करीब से नज़र बनाए हुए थे, उसे हम देखने की कोशिश कर रहे थे कि भारतीय रुपए को इंटरनेशनलाइज करने के लिए, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर स्वीकार्य बनाने के लिए कोशिशें क्या होती हैं, और अंततः जिस बात की आशंका थी वैसा ही हुआ। भारत के पेट्रोलियम मंत्रालय ने भारतीय संसदीय समिति को अपने बयान में स्पष्ट रूप से बताया कि पिछले साल रुपए में ऑयल की कोई डील नहीं हुई, यानी भारत की सरकारी कंपनियों ने और निजी कंपनियों ने किसी तरीके का रुपया भुगतान नहीं किया कच्चे तेल को खरीदने के लिए, जबकि पूरी कोशिश रुपए को ही अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कच्चे कच्चे तेल के खरीद में लाने की थी। और इसमें केवल रूस ही नहीं, इसमें से अमीरात भी शामिल था, उसने भी रुपए में कोई भुगतान नहीं लिया। और ये ये बात पिछले साल 11 जुलाई के आसपास की, 11 जुलाई में शायद सर रिजर्व बैंक ने ये पहली बार इस आदेश को जारी किया था और ये कहा था कि रुपए में भुगतान किया जा सकता है। इसके बाद तमाम कोशिशें हुई, मुद्दे वही थे जो हमने अपने पहले कार्यक्रम में कहे थे और उसके बाद विस्तार से Economicom में बताए थे। तीन महत्वपूर्ण चीजें हैं जो भारतीय करेंसी को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहुंचने से रोकती हैं। पहली सबसे बड़ी चीज है कि भारतीय मुद्रा की अन्य बाजारों में स्वीकार्यता नहीं है, यानी कोई भी दुनिया का देश अगर किसी माल की आपूर्ति करने के बदले रुपया लेता है तो उससे वो बाकी चीजें कहाँ खरीदेगा। आपको याद होगा वो Economicom जिसमें हमने बताया था कि भारत का दुनिया के उन देशों को निर्यात कम है और आयात ज़्यादा है, यानी भारत की तरफ से अगर वहाँ जाने वाला सामान कम है और भारत का वहाँ से आने वाला सामान ज़्यादा है तो उस रुपए का भुगतान वो कहाँ किया जाएगा। आपको वो भी याद होगा कि रूस के विदेश मंत्री लावरोव भारत में आकर एक कह गए थे कि रुपए में जो भुगतान किया गया वो रुपया भारत में ही पड़ा हुआ, उसका कोई इस्तेमाल नहीं हो पाया है और भारत के बैंकों के वोस्त्रो अकाउंट में रखा हुआ है, है। और उसके बाद उन रूस की तरफ से दबाव भी बनाया गया था कि भारत युआन में या दिरहम में भुगतान करे। हालांकि अभी भारत के विदेश मंत्री इस समय रूस में हैं और रूस के साथ फिर बातचीत शुरू हो रही है, लेकिन अब रुपए और रूबल के ट्रेड का मुद्दा थोड़ा हाशिए पर चला गया है, बाकी चीज़ों पर चर्चा हो रही। ये पहली चीज़ थी। दूसरी बड़ी बात यह कि भारतीय मुद्रा में तेज उतार चढ़ाव है, काफ़ी तेज वॉलेटिलिटी है। ज़्यादातर ट्रेडर्स ने इस बात की, की शिकायत की कि भारतीय मुद्रा स्थिर नहीं, उसमें तेज उतार चढ़ाव है और दूसरा ट्रांजैक्शन कॉस्ट ज़्यादा है भारतीय रुपए में सौदों का संचालन करने से। तो वोस्त्रो अकाउंट भी खोले गए, दुनिया के देशों के बैंकों को भी आमंत्रित किया गया, पर अभी ये मुहिम परवान नहीं चढ़ी और अभी भारतीय रुपए में तेल रुपए में तेल का भुगतान नहीं हो सका।
सर, आगे क्या होगा इस मुहिम का?
अब एक कोशिश शायद आरबीआई की तरफ से और की जाएगी, जिस बात की संभावना हमें दिखाई देती है आने वाले समय में, आ, में अगले अगले एक दो महीनों में, जिसमें वोस्त्रो अकाउंट में जो पैसा रखा हुआ उसके इस्तेमाल के नियम थोड़े ज़्यादा सख्त हैं। जो वोस्त्रो अकाउंट का मतलब एक ऐसा अकाउंट होता है जो भारतीय मुद्रा में खोला जाता है, भारतीय बैंकों के पास होता है ना, जो वहाँ के निर्यातक है वो अपना पैसा इस अकाउंट में रखते हैं और इसमें में भारतीय करेंसी में, में ट्रेड कर सकते हैं। तो अभी ये देखना होगा कि रिजर्व बैंक क्या वोस्त्रो अकाउंट के नियमों को और उदार करेगा, इस इस रुपए के इस्तेमाल के लिए कुछ और रास्ते खोले जाएंगे। अभी उस रुपए का इस्तेमाल भारतीय बॉन्ड्स में या ट्रेजरी बिल्स में निवेश की की छूट के तौर पर किया जाता है। इसके अलावा वो कंपनियां भारत में कोई अगर प्रोजेक्ट लगाना चाहती हैं तो उसके लिए भी भुगतान कर सकती हैं। लेकिन फिलहाल कम से कम कच्चे तेल के बाजार में भारतीय रुपए की की स्वीकार्यता अभी खासी चुनौतीपूर्ण है। जो रिपोर्ट सरकार की तरफ से बताई गई उसमें यह बताया गया कि अभी डॉलर ही मुख्य रूप से बेंचमार्क करेंसी बनी हुई है। एक चीज़ और देखने वाली महत्वपूर्ण बात है कि अभी भारत के विदेश मंत्री जयशंकर रूस की यात्रा पर हैं। देखना होगा कि क्या वहां से निकल कर, कर आता है भारत और रूस के बीच में उस उस लंबित भुगतान का जो रूस से भारत ने तेल खरीदा है पिछले साल, उसका भुगतान कैसे किया जाएगा, क्योंकि भारत को को भुगतान रूस के रूस के एक्सपोर्टर्स को करना है और वो रुपए में भुगतान नहीं हो रहा है, तो क्या भारत दिरहम या युआन का इस्तेमाल करेगा, ये भी एक देखने वाली बात होगी।
चलिए अब आगे बढ़ते हैं भारत की जेब के सर्वे की ओर।
देश का सबसे बड़ा सर्वे, भारत की जेब का सर्वे आ गया है। बहुत सारी फाइंडिंग्स लेकर, बहुत सारे आंकड़े लेकर, बहुत सारे तथ्य लेकर। अब से लगातार ये यात्रा जारी रहेगी। Money Central में हम आपको सर्वे के एक हिस्से को बारीकी से समझाएंगे, विस्तार से बताएंगे और उसका विश्लेषण करेंगे। अंशुमान जी, आज पहले एपिसोड में, इस पहले एक्सप्लेनर में हम बात कर रहे हैं आय के हिसाब से। देखिए, आय में इस सर्वे ने क्या बताया। देश में पिछले साल जब ये सर्वे हुआ 2023 के तीन महीनों में, तब जब पता किया लोगों से, ये पूछा कि आपकी आय इस साल बढ़ी या कम हुई, तब आय पर लोगों ने क्या कहा। तो देश में लोगों का ये मानना था कि 2022 की तुलना में उनकी आय बढ़ी है। जी हाँ, 2022 में जो कमाई थी औसत वो तेईस हजार रुपये थी, 2023 में ये बढ़कर पच्चीस हजार नौ सौ दस रुपये हो गई। कमाने वाले सदस्य पहले परिवार में एक दशमलव छः थे, जो बढ़कर एक दशमलव आठ हो गए। और औसत सदस्य जो पहले परिवार जो था वो चार दशमलव दो का था, अब वो चार दशमलव तीन का हो गया। तो क्या तीन, तीनों चीजें बढ़ी? परिवार में सदस्यों की संख्या भी बढ़ी, परिवार में कमाई भी बढ़ी। एक साल के भीतर भीतर उनतीस सौ दस रुपए की कमाई बढ़ गई, औसत कमाई परिवारों की बढ़ गई। सर, ये आकार कैसे बढ़ा और फिर ये कमाई कैसे बढ़ी?
ये आंकड़ा महत्वपूर्ण है और भारत की जेब का सर्वे Money9 का का और का का एक विशिष्ट प्रयास है। पहले हम इसके बारे में आपको थोड़ा सा बता बताएं, जिससे कि यह भारत का सबसे बड़ा सर्वे है। पैंतीस हज़ार परिवारों से इसमें बातचीत की गई, जाकर उनसे करीब 45 मिनट तक इंटरव्यूज़ किए गए, 200 के आसपास सवाल पूछे गए, जिसमें उनकी वित्तीय स्थिति के बारे में, उनकी चुनौतियों के बारे में, उनकी उम्मीदों के बारे में, उनके खर्च के तौर तरीकों के बारे में हमारे पास विस्तृत डेटा आया। पिछले साल भी हमने इस तरीके का सर्वे किया था। बीस राज्यों में में हम गए, इसे लेकर करीब ग्यारह हज़ार शहरी और ग्यारह सौ शहरी और ग्रामीण वार्ड्स में इसको में इस सर्वे को केंद्रित किया गया। और इसका पहला हिस्सा जो सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा था, और इसे हमने भारत की जेब की धड़कन कहा, फाइनेंशियल पल्स ऑफ इंडिया। क्या हम पल्स के कितने करीब थे वो ये आंकड़ा बताता है। पल्स ये कि जब पिछले साल 2022 में इस सर्वे को कर रहे थे, ठीक इसी समय ये सर्वे इस साल भी अगस्त से नवंबर के बीच में हुआ, उस समय भारतीय शहरों में जो प्रवासी मजदूर थे उनकी वापसी नहीं हुई थी। और अब ये आंकड़ा हमें बता रहा है कि उन परिवारों में जो कमाने वाले लोग थे, जो गांव चले गए थे, वो वापस लौट आए। और इसलिए इस आंकड़े में हमें तीनों चीज़ें बढ़ती हुई दिखाई दी। जो कमाने वाला सदस्य लौटा, इसलिए कमाने वाले सदस्य एक दशमलव छः से एक दशमलव आठ हो गए। जो औसत सदस्य संख्या थी वो चार दशमलव दो से चार दशमलव तीन हो गई। और वो जो कमाने वाला व्यक्ति लौटा, उसने जो कमाना शुरू किया, उसके आधार पर भारत के परिवारों की जो औसत कमाई थी, परिवारों की औसत कमाई तेईस हज़ार रुपये से पच्चीस हज़ार रुपये हो गई। लेकिन ध्यान रखिए, पूरे परिवार की औसत कमाई है और एक दशमलव आठ लोग, लगभग दो लोग मिलकर औसतन बारह से तेरह हज़ार रुपये महीने ही भारत के ज़्यादातर परिवारों में कमा रहे हैं।
बिल्कुल, तो दो लोग कमा रहे हैं और करीब पच्चीस छब्बीस हजार रुपए कमा रहे हैं, तो आप ये मान सकते हैं कि तेरह हजार रुपए एक व्यक्ति औसतन भारत में कमा रहा है। अब तेरह हज़ार रुपये का अगर आप तोड़ें डेली के हिसाब से तो चार सौ, साढ़े चार सौ रुपये बनते हैं। तो यानी कि दिहाड़ी मजदूरी एक तरीके से आप मान सकते हैं कि चार सौ, पाँच सौ रुपये की दिहाड़ी करते हैं। अगला आंकड़ा जो बताता है कि भारत में जो कमाई वाले परिवार हैं वो कौन से राज्य में सबसे ज़्यादा हैं। देखिए 2023 में सबसे ज़्यादा कमाई वाले जो राज्य हैं वो है कर्नाटक, वो है महाराष्ट्र, वो है चंडीगढ़। ये तीन राज्य ऐसे हैं जो सबसे ज़्यादा कमाई करते हैं। कर्नाटक और महाराष्ट्र पहले भी थे, दिल्ली था जो निकल गया और दिल्ली की जगह ले ली चंडीगढ़ ने। सर कैसे समझा जाए दिल्ली में कमाई घट गई?
ये भी आंकड़ा खासा महत्वपूर्ण और दिलचस्प है इस बार। इस आंकड़े को करीब से समझने के लिए पहले हमें देखें कि औसतन जो कमाई भारत में बारह हज़ार रुपये, यानी ज़्यादातर अधिकांश परिवारों में जो दो कमाने वाले लोग हैं वो 400 से 500 रुपए की दिहाड़ी में फंसे हुए हैं, ये देखना ज़रूरी है। और ये इस आंकड़े से हमें ये भी दिखाई समझ में आता है कि एक बहुत बड़ा हिस्सा भी हम आगे आपको बताएंगे कि कितने सारे परिवार ऐसे हैं जो अभी तीस हज़ार रुपये से कम के नीचे की कमाई में है। अब राज्यों के स्तर पर दिल्ली का पिछले साल की कमाई की सूची से बाहर निकलना और चंडीगढ़ का आना ये बताता है कि दिल्ली में शायद माइग्रेंट्स लेबर्स की वापसी उस तरह से नहीं हुई जैसी पिछली बार थी। नहीं तो दिल्ली सबसे ज़्यादा बड़ा मैग्नेट है माइग्रेंट्स लेबर को लाने के मामले में या प्रवासी मजदूरों को, को लाने के मामले में। क्रम में अगर देखें तो कर्नाटक पिछली बार दूसरे नंबर पर था, वो पहले नंबर पर पहुंच गया, मामूली अंतर से महाराष्ट्र पीछे है, पैंतीस हजार तीन सौ बानवे, पैंतीस हजार चार सौ ग्यारह के आधार पर यह बढ़ोतरी हमने देखी है। लेकिन चंडीगढ़ और दिल्ली के बीच में फर्क ये दिखाई दिया कि शायद उतने श्रमिक दिल्ली में वापस नहीं लौटे कि वो दिल्ली की आय को पिछले बार के स्तर पर बरकरार रख पाते।
और ये देखिए इंपॉर्टेंट बात एक ये भी है कि कर्नाटक की जो औसत कमाई अट्ठाईस हज़ार आठ सौ चालीस रुपये थी वो बढ़कर सीधे पैंतीस हज़ार रुपये हो गई, यानी कि सात हज़ार रुपये करीब करीब कर्नाटक का औसत परिवार एक साल के भीतर ज़्यादा कमाने लगा। महाराष्ट्र में जो कमाई पैंतीस हज़ार थी वो पैंतीस हज़ार के आसपास है, दो सौ रुपये का केवल अंतर आया, लेकिन चंडीगढ़ चौंतीस हज़ार रुपये के साथ तीसरे स्थान पर पहुंच गया,
एक और चीज इसमें ध्यान रखने वाली है, इन राज्यों के तस्वीर से आप भारत में आने वाले साल में, अगले एक साल के अंदर जब तक हम दूसरा सर्वे करेंगे, भारत में लोगों के प्रवास की और लेबर के माइग्रेशन की, की संभावनाओं को भी आंक सकते हैं। कर्नाटक और महाराष्ट्र सबसे महत्वपूर्ण राज्य बनकर उभरेंगे, यानी सबसे ज्यादा रोजगारों की संभावनाएं आने वाले समय में यहाँ दिखाई देंगी। तो अब जो माइग्रेशन होगा वो इन राज्यों में ज्यादा होता दिखाई देगा। दिल्ली थोड़ा इस बार पीछे रहेगा ऐसा दिखाई देता है अभी तक के साल 2023 के आंकड़ों के हिसाब से।
पीछे रहे।
तो कर्नाटक और महाराष्ट्र बड़े मैग्नेट होंगे जॉब और रोजगार की संभावनाओं के आधार पर, क्योंकि वहां आय बढ़ती दिखाई दे रही है।
बिल्कुल, राष्ट्रीय औसत आय जब पच्चीस छब्बीस हज़ार रुपये है तो कर्नाटक साढ़े पैंतीस हज़ार रुपये के करीब खड़ा है, करीब साढ़े नौ हज़ार रुपये ज़्यादा कर्नाटक का औसत परिवार कमा रहा है। अब बात सबसे ज़्यादा कमाई की हो गई, अब बात करते हैं सबसे कम कमाई की। वो कौन से राज्य हैं जहां कमाई परिवारों की सबसे कम है? देखिए यहां पर 2022 और 23 में कोई बहुत बड़ा अंतर नहीं है। बिहार, उड़ीसा, झारखंड, बिहार, झारखंड, उड़ीसा ऊपर नीचे तो हुए हैं, लेकिन जो राज्य 2022 में सबसे कम कमा रहे थे वही राज्य तेईस में भी सबसे कम कमा रहे हैं। कुछ कमाई बढ़ी जरूर है क्योंकि ओवरऑल कमाई आय बढ़ गई, पूरे देश में लोगों की जो कमाई है वो बढ़ गई, लेकिन उस हिसाब से अगर आप देखें तो बिहार चौदह हज़ार रुपये कमाता था, अब सत्रह हज़ार रुपये कमा रहा है, करीब करीब तीन हज़ार दो सौ रुपये ज़्यादा कमाने लगा। झारखंड दूसरे नंबर पर था सबसे कम कमाने वाले में, अब आ गया है तीसरे नंबर पर। और उड़ीसा जो सोलह हजार रुपये पर था वो आ गया अठारह हजार रुपये पर। सर, सबसे नीचे जो तीन राज्य थे वो तीन के तीन ही रहे, क्या कुछ नहीं बदला इनके जीवन में पिछले एक साल में?
हाँ, और ये इन राज्यों की, की तस्वीर ज़्यादा चिंताजनक है। अगर आप ध्यान से देखें तो ये परिवारों की आय है, यानी यहाँ दो लोग मिलकर औसतन महीने का आठ नौ हज़ार रुपये ही कमा रहे हैं और राष्ट्रीय आय जो पच्चीस हज़ार नौ सौ दस है परिवार की, जो हमने निकाल हमारे सर्वे में निकल कर आई, उससे ये करीब साठ परसेंट तक नीचे की आय दिखा दिखाई दे रही। इससे अगर आप उन दोनों आंकड़ों को एक साथ रख के देखें तो भारत के एक बड़े हिस्से में कोविड के बाद रिकवरी का कोई असर नहीं दिखाई दिया, जबकि कोविड का रिकवरी का सबसे ज़्यादा फायदा अगर आय की दृष्टि से देखें तो बिहार और कर्नाटक, महाराष्ट्र और कर्नाटक के खाते में गया और अन्य कुछ राज्य हैं जिनके आंकड़े भी विस्तृत रूप से सर्वे में उपलब्ध हैं, लेकिन इन जगहों पर सबसे ज़्यादा दबाव हमें दिखाई दिया आय पर। दूसरी और महत्वपूर्ण बात इन दोनों राज्यों के आंकड़ों से दिखाई दी कि रूरल एरिया में, ग्रामीण इलाकों में जो डिस्ट्रेस था उसके कारण शहरों में लोगों का आना फिर शुरू हुआ और उसको कर, उसका लाभ हमें कर्नाटक, दिल्ली, चंडीगढ़, महाराष्ट्र जैसे राज्यों की आय बढ़ने में दिखाई दिया। पर इन राज्यों में जहां वापस लेबर चले गए थे वहां उन इलाकों में आय नहीं बढ़ी और इसलिए यहां की औसत आय राष्ट्रीय औसत से काफी नीचे दिखाई दे रही है जीवन स्तर की दृष्टि से।
चलिए, अब एक और बड़ा आंकड़ा इस पूरे आय के के जो पूरा मोर्चा है, इसके मोर्चे पर जो सबसे बड़ी बात है, कोई कमा कितना रहा है, कोई परिवार दरअसल कमा कितना रहा है। देखिए, ये बड़ा इंपॉर्टेंट आंकड़ा है। पंद्रह हजार रुपए से कम कमाने वाले 2022 में छियालीस फीसद परिवार थे, यानी करीब आप कह सकते हैं आधे परिवार ऐसे थे जो पंद्रह हजार रुपए से कम कमाते थे। अब चालीस फीसद परिवार ऐसे हैं, उनतालीस फीसद परिवार ऐसे हैं जो पंद्रह हजार रुपए से कम कमाते हैं। पंद्रह से पैंतीस वाले में चालीस फीसद थे जो घटकर अड़तीस फीसद रह गए। पैंतीस से पचास वाले में सबसे बड़ा जंप आया है। अगर आप देखें तो यहां पर आठ परसेंट लोग परिवार ऐसे थे जो पचास हजार तक कमाते थे, पैंतीस हजार रुपए से लेकर वो बढ़कर अब चौदह फीसद परिवार हो गए हैं जो अब पैंतीस हजार से पचास हजार रुपए कमाते हैं। और पचास हजार से ऊपर कमाने वाले भी बढ़े हैं, जो पहले छह परसेंट थे वो बढ़कर नौ परसेंट हो गए, यानी कि करीब करीब पचास परसेंट का जंप आपको यहां पर भी दिखता है। सर, इस आंकड़े को कैसे समझा जाए, कैसे पढ़ा जाए?
इस आंकड़े में कई सारे महत्वपूर्ण संकेत छिपे हुए हैं। पंद्रह हजार से कम मासिक कमाई वाले परिवार ज्यादातर वो परि, परिवार हैं और काफी बड़ी संख्या है भारत में ऐसे ऐसे परिवारों की। यहाँ हमें माइग्रेंट्स लेबर की उन शहरों में वापसी, क्योंकि हम हमने इस सैंपल में इस बार शहरों के बड़े हिस्से को शामिल किया था, माइग्रेंट लेबर्स की वापसी का असर हमें दिखाई देना देना शुरू हुआ और इसलिए इनकी इनकम पंद्रह से सोलह या सत्रह हजार हुई, इसीलिए हमने औसत इनकम पच्चीस हजार रुपये नौ सौ दस हमें निकल कर सामने आई।
ये हिस्सा थोड़ा महत्वपूर्ण है। यहाँ पर 40 परसेंट से 38 परसेंट पर पहुँचने का मतलब है कि यहाँ पर उन लोगों की संख्या संख्या बेहतर हुई जो इससे ऊपर निकल कर आ गए। पर जहाँ से के शेप रिकवरी की शुरुआत होती है पचास हज़ार से से ऊपर वाले हिस्से में, वहाँ हमें लगभग एक बड़ा उछाल दिखाई देता है शहरों के मध्य वर्ग में, यानी शहरों में जो हिस्सा बचा था जहाँ पर रिकवरी शुरू हुई, जॉब्स आना शुरू हुए, वहाँ हमें आठ से चौदह परसेंट की बढ़ोतरी दिखाई देती है पैंतीस से पचास हज़ार कमाई वाले राज्यों में। लेकिन इस पूरे आंकड़े के भीतर जब हम पीछे इसके जाके देखते हैं तो अभी हमें भी दिखाई देता है कि भारत में सबसे बड़ी संख्या उन परिवारों की है जो औसतन तीस पर तीस हज़ार रुपये से कम कमाते हैं। इस आंकड़े के बीच में अगर देखें तो अधिकांश भारत में जितने लोग, अगर आप इस आंकड़े को तीनों आंकड़ों को मिला लें तो पैंतीस हज़ार से कम में अधिकांश परिवार भारत के हैं। और पैंतीस हज़ार रुपये का मतलब हुआ कि अगर दो लोग कम कमा रहे हैं तो अठारह सत्रह अठारह हज़ार रुपये महीने के आसपास की कमाई जो औसत भारत के सामान्य रूप से, कुछ ऐसे परिवार जो जिन जो जो बेहद गरीब हैं, जो सरकार की मुफ्त अनाज योजना आदि पर निर्भर हैं, उनको छोड़ दें तो एक औसत भारत की की जो आय है वो महीने की सत्रह से अठारह हज़ार रुपये एक व्यक्ति की आय दिखाई दे रही है।
आते हैं। अठारह हज़ार रुपये।
और यही चुनौती सबसे बड़ी है जो इस सर्वे में हमें खर्च की दृष्टि से, बचत की दृष्टि से मिली, जिसके बारे में हम आगे आपको भी बताते रहेंगे।
बिल्कुल, ये आप ऐसे समझिए कि अगर आपके परिवार की, पूरे परिवार की, आपकी, आपकी पत्नी की, पिताजी की, बहन की, जो भी लोग आपके साथ परिवार में रहते हैं, अगर वो सब मिलकर आप लोग पचास हज़ार रुपये या उससे ज़्यादा कमा रहे हैं तो आप मान के चलिए आप भारत के सिर्फ नौ फीसद परिवारों में आते हैं। सिर्फ नौ फीसद परिवार ऐसे हैं और सतहत्तर फीसद परिवार करीब भारत के अभी भी ऐसे हैं जो दस में से आठ परिवार ऑलमोस्ट जो पैंतीस हज़ार रुपये से कम कमाते हैं। ये आय का एक और बड़ा सच है, एक बड़ा तथ्य है जो आपके सामने हम लेकर आए हैं। ऐसे ही अब लगातार आप सर्वे के साथ बने रहिए, सर्वे के हर आंकड़े को हम आपके पास लाएंगे और ऐसे ही विस्तार से उसका विश्लेषण करेंगे, जिससे आप ये जान पाएं कि आपका जो आय है, आपकी जो आय है वो इस औसत में, इस आय, कौन से आय वर्ग में फिट बैठती है। आज तो बात हुई आय की, कल बात होगी खर्च की, फिर बात होगी बचत की, फिर बात होगी निवेश की, तमाम ऐसी बातें लगातार होती रहेंगी। चलते चलते दो झटपट खबरें और देख लेते हैं। रेंटल कार सर्विस देने वाली कंपनी जूम कार को दिल्ली सरकार ने झटका दिया है। कैब रेंट नियमों के उल्लंघन के आरोप में दिल्ली सरकार ने जूम कार का लाइसेंस रद्द कर दिया। दिल्ली सरकार को 2023 की शुरुआत में जूम कार के खिलाफ शिकायत मिली थी, जिसके बाद मई में कारण बताओ नोटिस दिया गया और अब कंपनी का लाइसेंस रद्द कर दिया गया। भारतीय रिजर्व बैंक और गैर कानूनी करेंसी ट्रेडिंग कराने वालों के खिलाफ शिकंजा कसने जा रही है। गैर कानूनी करेंसी ट्रेडिंग कराने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई के लिए रिजर्व बैंक ने बैंकों और सरकार के साथ बातचीत शुरू की है। बातचीत में यह सुनिश्चित किया जा रहा है कि बैंकिंग व्यवस्था का इस्तेमाल गैर कानूनी करेंसी ट्रेडिंग में ना हो। पिछले महीने रिजर्व बैंक ने इस मुद्दे पर सरकार और बैंकों के सहित सभी भागीदारों से राय भी मांगी थी। सर, कोई टिप्पणी आपकी?
एक और तीसरी खबर चलते चलते कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की कीमतों में कोई बड़ा बदलाव फिर भी नहीं हुआ है, जबकि यमन और यमन के हूती विद्रोहियों के हमले और रेड सी के इलाके में सक्रियता के बाद भी अगले आने वाले साल में दो बड़ी संभावनाएं हैं जो कच्चे तेल की कीमतों पर दबाव बनाकर रखे हुए हैं। एक तो मंदी की संभावना और दूसरा अमेरिका में रिकॉर्ड कच्चे तेल का उत्पादन हुआ है है और उस कच्चे तेल के उत्पादन ने पूरी दुनिया में कच्चे तेल की मांग पर दबाव बनाकर रखा है। भारत के लिए थोड़ी राहत की खबर है कि कच्चे तेल की कीमतें अभी अस्सी डॉलर से नीचे बनी हुई हैं।
चलिए, तो ये था हमारा आज का मनी सेंटर। कल फिर आएंगे नए संस्करण के साथ। आप बने रहिए Money9 के साथ। नमस्कार।
ऐसे ही का तमाम ये कंबो दीवार है, कैसा ही रंगो रूप है पैसा ही माल है।